टेम्परेचर जो हमारे यहाँ अभी 45 के करीब जा रहा है, ऊपर नीचे हो रहा है और बहुत सारी गर्मी हो रही है। तो मेरे यहाँ तो पानी की किल्लत भी है, जैसे कि हर साल गर्मियों में हमारे यहाँ हो जाती है। तो पिछली वीडियो में भी मैंने शेयर किया था। तो इसलिए मैं बड़े लिमिटेड से पौधे रखना पसंद करती हूँ। फिर भी समर गार्डन में हम बहुत कुछ लगाते हैं। तो अभी जो मैं आप, आपसे शेयर करूँगी कि किस तरह के जो सब्जी की, साग सब्जियों की जो बेलें हैं वो अभी आप कौन कौन सी ग्रो कर दें और जो मैं, मेरे अभी ग्रो हैं तो मैं वो बता देती हूँ। तो कई बार होता है कि हम एक बारी ग्रो करते हैं तो हमेशा वो सीड्स हमारे गार्डन में रहते हैं और जो गमलों में गिर जाते हैं तो वो फिर अपने आप ही उगाते हैं। और जब उगाते हैं तो इसका मतलब वो बिल्कुल सही टाइम है जो सीड्स ग्रो करने का, अगर आपने नहीं ग्रो कर रखे हुए हैं। तो सबसे पहले तो एक बहुत ही बढ़िया प्लांट जो मालाबार स्पिनच, जिसे कि बेल वाली पालक भी कहा जाता है या फिर हम पोई साग भी कहते हैं, तो वो आप ग्रो कर सकते हैं इस टाइम। और ज़रूरी नहीं कि उसे आप सिर्फ खाने के लिए, अगर खाने के लिए नहीं तो डेकोरेशन के तौर पे भी उसे आप ग्रो कर सकते हैं। तो चलिए अब आपको मैं आगे दिखाती हूँ कि मैंने आ, मेरे गार्डन में जो अपने आप जो ग्रो हुए हैं, जब मैंने कुछ एक सीड्स उनके डाल रखे हैं। और दूसरी बात ये कि टाइम कुछ फूलों के, गर्मियों के पौधे लगा दीजिए, आने वाले टाइम में खूब फूल आएंगे और यही मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए देखते हैं आगे हम। तो अच्छा, जिन प्लांट्स की मैंने बात की है उनको दिखाने से पहले ये मेरे किसी भाई बहन की फरमाइश थी कि जो थाईलैंड से मैं बीज लेके आई थी वो बेल दिखाई जाए, तो मैं भूल ही जाती हूँ। तो आज जब मैं छत पे पानी दे रही थी तो मुझे ध्यान आया कि वीडियो बनाते हुए इसे मैं ज़रूर दिखाऊंगी। तो ये बेल है, ये देख रहे हैं आप, ये वाली बीच मॉर्निंग ग्लोरी। तो ये मैंने बिल्कुल दीवार के साथ पौधों के झुंड में इसको रख दिया है, मैंने नेट वेट कोई नहीं लगाया। और 45 डिग्री के करीब हमारा टेम्परेचर हो रहा है। तो एक बेल मैं इसके नीचे ले गई थी तो वहाँ प्रॉपर धूप तो नहीं पड़ती, तो ये बेल जो चढ़ने के बजाय नीचे फैल फैलती हुई अच्छी लगती है। तो ऐसा नहीं है कि थाईलैंड में ही इसके सीड मिलते हैं, तो कहीं भी समुद्री किनारे में ये बेल खूब पाई जाती है। तो चूँकि मैं गई थी तो उस टाइम बीज तैयार थे तो मैं ले आई। तो ये है वो बेल। तो जो पुरानी पुरानी है वो ऐसे सूखती जाती है ये, तो जब नीचे फैलती है तब ये सुंदर लगती है, ऊपर ऊपर से हरी होती जाती है ये इस तरह से। तो ये मेरे ख्याल से उन्होंने देख ली होगी।
तो इस प्लांट को, जो इस बेल को गोट्स फुट बाइन भी के नाम से भी जाना जाता है, इसके जो पत्ते होते हैं ना, वो गोट के फुट की तरह होते हैं। तो ये देखिए ऐसे होते हैं। अभी तक तो चल रही है, इतनी गर्मी में भी आगे देखो क्या रिजल्ट्स रहते हैं। तो मैं जिन सब्जी की बेलों की बात कर रही थी, तो ये इस टाइम जब हम सीड्स लगाते हैं बड़े अच्छे से ग्रो हो जाते हैं, जब अपने आप कहीं गिरता है तो हो जाते हैं। ये जो बेल वाली पालक होती है, मालाबार स्पिनच, चाहे तो आप नर्सरी के जो बैग होते हैं ना छोटे छोटे, या अपना ही कोई डिब्बे ले लीजिए, घर में कई सारे सामान आते हैं तो उसमें मिट्टी भर के इनके बीज लगा दीजिए, तो उन्हें फिर किसी भी टाइम आप ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। जैसे ढेले वाली मिट्टी, मतलब जब मिट्टी तो अच्छी बनानी है, जब मिट्टी का पूरा ढेला जैसा जमा हो जाता है, उसको बिना तोड़े, रूट भी बीच में ही हो तो कहीं भी कभी भी किसी भी टाइम भरपूर गर्मी में भी ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। बट इस गर्मी में, तेज़ गर्मी में अगर रूट्स को खींच के निकाला गया हो तो फिर ट्रांसप्लांट करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। कई बार पौधे नहीं चल पाते हैं, तो बरसात के टाइम तो फिर चल पड़ते हैं आराम से, तब ट्रांसप्लांट कर सकते हैं जितने चाहिए। तो ये देखिए मालाबार स्पिनच को आपने ग्रो कर देना है। तो मैंने खूब सारे बीज डाल रखे हुए हैं। तो ये इस बैग में भी मैंने एक ग्रो बैग में इतने सारे बीज, ये पूरे मालाबार स्पिनच मेरे निकल आए हैं, तो आप ये डाल दीजिए। और दूसरी जो बेल है, मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ उसमें खूब पाई जाती हैं, चाय के काम फूल आते हैं, ये क्लिटोरिया अपराजिता, तो इसके भी सीड्स डाल दीजिए जहाँ कहीं भी जितने भी पौधे चाहिए तो आराम से अब निकलेंगे। और बरसात के टाइम तो एक महीने के अंदर, ग्रो करने के एक महीने के अंदर इसमें flowers आना स्टार्ट हो जाते हैं। बट जब ज़्यादा गर्मी होती है तो फिर प्लांट की ग्रोथ बहुत धी, धीमी होती है। तो आप बरसात में भी लगा सकते हैं, इस टाइम भी लगा सकते हैं। तो मैंने क्लिटोरिया अपराजिता की बेल, ये भी, ये देखिए, ये इस तरह से बीज डाले हुए तो इसी गमले में हो गई है। तो इसमें से कहीं भी कभी भी ट्रांसप्लांट कर सकती हूँ, चाहे एक पौधा इसी में ही चलने दे सकती हूँ। तो कितने अच्छे से चल रहा है, तो अभी बिल्कुल सही टाइम है इसके लगाने का। एक चीज़ और जो मेरे बहन भाई इस पौधे के लिए बड़े ही कंफ्यूज रहते हैं कि इसके फूल जो आ जाते हैं सितंबर अक्टूबर में, जबकि हम सर्दियों के दूसरे बीज लगा रहे होते हैं, तो इस पौधे के बारे में तो ये है अफ्रीकन हविस्कस कैनफ, तो इसके सीड भी अभी आप डाल दीजिए। और इसको जिस तरह से मैंने बताया ना कि बरसात के टाइम तो जब भी बड़े-बड़े प्लांट्स भी इसके ट्रांसप्लांट कर सकते हैं, नहीं तो छोटे-छोटे बैग बना के उसमें सीड डालिए और मिट्टी के साथ ही रूट्स को डिस्टर्ब किए बिना ट्रांसप्लांट कभी भी कर सकते हैं। इसके डाल दीजिए और अभी डाल देंगे तो बरसात के टाइम बहुत जल्दी ग्रोथ होगी और फिर सितंबर अक्टूबर में ढेर सारे फूल आना स्टार्ट हो जाएंगे। वैसे तो बरसात में भी आते हैं, पर बरसात में इतने, सॉरी, बरसात कह रही हूँ मैं, सर्दियों में भी आते हैं, सर्दियों के लिए भी सितंबर, अक्टूबर में इन्हें ग्रो किया जाता है, पर इतने ज़्यादा फूल नहीं आते जितने कि सितंबर, अक्टूबर में अभी ग्रो किए होंगे तो सितंबर, अक्टूबर में। तो ये इस पौधे को भी आपने अभी लगा देना है। बाकी ये करेले की बेल भी इतनी गर्मी में अपने आप ही जहाँ कहीं सीड्स गिरे हैं तो उगनी शुरू हो गई हैं। तो आपके पास जैसे बाज़ार से करेले लाते हो, ख़रीदने की भी ज़रूरत नहीं है, पक्के हुए जो करेले होते हैं उनके सीड्स डाल दीजिए तो अपने आप ही ये पौधे निकल आएँगे। बाकी Vegetables में आप चुलाई के सीड्स डाल दीजिए तो आराम से ये इसके सब्ज़ी आपकी जल्दी से तैयार हो जाएगी। और फूलों में विंका के flowers की ये सीड्स डाल दीजिए, खूब सारी पौध आपकी तैयार हो जाएगी और इन्हें जब कभी भी आप ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। ये क्यूबन वाटर कप के सीड्स भी डाल दीजिए, खूब सारी पौध तैयार हो जाएगी और जब मर्जी ट्रांसप्लांट करिए। और समर पॉइंटसेटिया के सीड्स भी डाल दीजिए, खूब सारी पौध तैयार हो जाएगी, हैज भी बना सकते हैं, इसकी बहुत ही ब्यूटीफुल लगती है। तो देखा आपने, इतने मुझे याद आए हैं तो मैंने वीडियो शेयर किया है। जो जो भी बीज अपने आप कहीं गिरते हैं, उगाते हैं, तो समझ लो उनका उगने का सही टाइम है। तो सही टाइम पे आपके यहाँ के क्लाइमेट के हिसाब से जो अच्छा होगा उनके लिए तो वो उगाएंगे, तो वो उन्हें आप लगा सकते हैं। अगर अपने आप खूब सारे लगाए हैं तो फिर उगाने की ज़रूरत नहीं है, फिर उन्हें ट्रांसप्लांट करना है आपने सही टाइम पर। इसी के साथ नमस्ते जी, शुक्रिया। ये पूरा साल भर खिल रहे हैं मेरे जो वाटर लिली और समर पॉइंटसेटिया भी, ये भी पूरा साल भर जो अपनी शोभा बढ़ाते रहते हैं।